हेलो फ्रेंट्स आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में रजनीस किचेन तो फ्रेंट्स आज तक आपने गोपी का प्रांथा गोबी की सबजी गोबी का अचार यह सब खाया होगा या आपने गोबी की कभी खीर खाई है नहीं खाई तो आप इस वीडियो को जरूर देखें तो फ्रेंट्स यह रैसेपी मैं नहीं मेरी नानी जी बनाएगी इसाब कहीं साल पहले चाहिंप गोबी की की खीर बनाई थी और उसके लिए इनको फॉर्ट यह बात बताई तो मैंने आप लोगों के साथ जरूर करूँगी है लग शुरू करते हैं अपनी रेसिप करके रख दिया था जो कद्वस का बड़ा साइस का जा होता है उससे करना है यसे और जुसकी डंधल होगी वह हम नहीं करेंगी कद्वकस जैसे आप देख रहे हैं गंधल मैंने अलग ही रख दीती से उपर जो फूल होता है वाइट कलर का हमने सिर्फ उसको ही ग्रेट करना है तो सबसे पहले हमने कड़ाई लेंगे इसमें हम देशी की दालेंगे कुछ तीन से चार बड़े चम्मच तो सबसे पहले हमने यहां पर ड्राइ फ्रूट्स फ्राइ कर लेंगे तो यहां पर हमने बदाम काजू और क्रिश्मिश लिया है तो सबसे पहले हम अडाम काजू को कूछ 5-6 स्टेस के लिए पहले प्राइल करेंगे जब 5-6 सेकिन हो जाएंगे इसे फ्राय होते हुए फिर हम इसमें एक कैसे के साथ इसे फ्राइल करेंगे तो यह थोड़ इसे एकदम लाइट ब्राउन हो जाएंगे मतलब गोल्डन कलर की तब हम इसे निकाल के एक प्लेट में रख लेंगे जैसे आप अच्छी तरह निकाल के रख लें फिर हमने उसी कडाई में जो गोबी कद्दू कस करके रखी थी उसको डालेंगे इसको हमने भूनना है अगर आपको लगे देशीगी की और जरुत लगे तो थोड़ा सा देशीगी और उपर से डाल दे तो इससे अब चार से पांच मिनिट हो चुके हैं भूनते हुए इसका जो एक मीठा सा फ्लेवर की खुश्बू आने लग गई है तो हमने इसी के साथ हमने 500 ग्राम्स हमारी गोबी का फूल था गद्दू गस करके रखा था जो हमने फिर हम उसमें वन केजी मिल्क डाल देंगे फुल क्रीम मिल्क यूज किया यहां पर मैंने तब हम इसे कड़ने देंगे कुछ 10 से 15 मिनिट के लिए इसको आप जैसी उबाला आता जाए आप उसे कर्ची के हेल्प से उसे मिक्स करते रहें नहीं तो आप इसे सिम में करके रख दें जैसे ही इसे 10 मिनिट उबलते हुए हो जाएगा तब हम इसमें लाइची पाउडर और इसमें चीनी दालेंगे थर्ड फॉर्थ हमने यहाँ पे कप यूज की है चीनी का उसी के साथ हम अधाम काजू दाल देंगे किशमिस जो हमने फ्राइ करके रखी थी अब हमने इसे पांच मिनिट और इसे उबलने देंगे इसकी कंसिस्टेंसी वैसे अभी ठीक है बाट हम इसे थोड़ा सा और ठेक करेंगे कंसिस्टेंसी तो जैसी आप पांच मिनिट बाद देखेंगे खीर आपके एकदम ठेक हो जाएगी इसका मतलब है कि हमारी खीर बनके त्यार हो चुकी है तो आप इसे थोड़ा सा ठंडा करके सर्फ करें यह काफी टेस्टी खीर बनके त्यार होती है और मेरे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताए आपको यह रेसिपी कैसी लगी और आपने कभी रेसिपी सुनी भी थी तो जरूर बताए मुझे कॉमेंट बॉक्स में थैंक यू म